तो दोस्तों आज है टेंथ नवंबर 2022, बात करेंगे इस वीडियो पे रेलवे सेक्टर का कुछ इंपॉर्टेंट कंपनीज की क्वार्टर टू का रिजल्ट आज आउट हुआ, जो कि आगे वीडियो में हम चर्चा करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों केमिकल सेक्टर का दिग्गज कंपनी Deepak Nitrite का शेयर भी आज लगभग साढ़े नौ से दस परसेंट के आसपास क्रैश हुआ। तो इतना भारी भरकम गिरावट के पीछे रीजन क्या है, जो कि आगे वीडियो में हम जानेंगे। साथ ही साथ आपका आगे का रणनीति क्या हो सकता है Deepak Nitrite के ऊपर, उसके ऊपर भी हम विस्तार से चर्चा करेंगे। अब चलिए एक एक करके कवर करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे रेलवेज का एक बेहतरीन कंपनी जिसका नाम है RVNL। तो आज RVNL का क्वार्टर टू का रिजल्ट आउट हुआ। चलिए फटाफट हम देख लेते हैं कि कैसा कंपनी का परफॉर्मेंस हुआ है इस बार। तो यहाँ पे दोनों अलग-अलग रिजल्ट कंपनी यहाँ पे डिक्लेयर किया। एक हो गया आपका स्टैंडअलोन, दूसरा हो गया कंसोलिडेट। तो हम यहाँ पे क्वार्टर टू की कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट चेक करेंगे। तो सबसे पहले आ जाता है कंपनी का टोटल इनकम। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो इस क्वार्टर में मतलब क्वार्टर टू पे RVNL का टोटल इनकम हुआ है 5,130 करोड़ रुपए, जो कि लास्ट क्वार्टर जून क्वार्टर पे हुआ था 4,878 करोड़ रुपए और लास्ट ईयर पे हुआ था 4,215 करोड़ रुपए। यानी चाहे क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात करें या ईयर ऑन ईयर की बात करें, दोनों ही सेगमेंट पे काफ़ी बढ़िया जंप हमें देखने को मिला। साथ ही साथ अगर हम बात करें कंपनी का जो टोटल एक्सपेंसेस है वो भी थोड़ा बहुत इंक्रीज हुआ है। इंक्रीज होकर टोटल 4,728 करोड़ का इस बार टोटल एक्सपेंसेस हुआ है, जो कि लास्ट क्वार्टर की बात करें 4,523 करोड़ का हुआ था और लास्ट ईयर पे मतलब 21 की सितंबर क्वार्टर पे टोटल 3,942 करोड़ का एक्सपेंसेस कॉस्ट आया था। यानी अगर देखा जाए टोटल इनकम बढ़ने के साथ साथ जो कंपनी का एक्सपेंसेस कॉस्ट है उसके अंदर भी काफ़ी जंप देखने को मिला। बट एट द एंड अगर हम बात करें कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है उसके अंदर भी काफ़ी बढ़िया हमें जंप देखने को मिला। कंपनी का इस बार मतलब सितंबर 22 पे नेट प्रॉफिट हुआ है 381 करोड़ रुपए, जो कि लास्ट क्वार्टर यानी जून क्वार्टर पे हुआ था दो सौ सतानबे करोड़ रुपए और लास्ट ईयर सितंबर 21 पे हुआ था दो सौ उन्नासी करोड़ रुपए। यानी अगर देखा जाए दोस्तों, चाहे हम ईयर ऑन ईयर की बात करें चाहे हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात करें, दोनों ही सेगमेंट पे कंपनी अच्छा परफॉर्म किया। यानी ओवरऑल अगर हम बात करें दोस्तों कंपनी का रिजल्ट इस बार मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा, क्योंकि एक्सपेंसेस कॉस्ट बढ़ जाने के बाद भी कंपनी काफ़ी अच्छा यहाँ पे नेट प्रॉफिट के अंदर जंप देखने को मिला। ये हो गया दोस्तों RVNL। आज की डेट पे बेसिकली चार रेलवे सेक्टर की कंपनी जैसे कि IRFC, रेलटेल, ये दोनों का भी रिजल्ट आउट नहीं हुआ, तो जैसे ही आउट होगा तुरंत मैं आपको वीडियो के साथ शेयर कर दूंगा। फिलहाल चलिए हम देख लेते हैं कि राइट्स का रिजल्ट कैसा हुआ है, उसके बाद हम शेयर के ऊपर भी विस्तार से बात करेंगे। RVNL का क्वार्टर टू का रिजल्ट हमने देख लिया। अभी हम बात करेंगे रेलवेज का एक दूसरा बेहतरीन कंपनी जो, जो कि लास्ट पाँच से छः महीने के भीतर बहुत ही शानदार रिटर्न कमा के दिया अपने शेयर होल्डर को, जिसका नाम है राइट्स। तो आज बेसिकली राइट्स का भी क्वार्टर टू का रिजल्ट आउट हुआ। साथ ही साथ कंपनी ने अपने शेयर होल्डर के लिए डिविडेंड का भी अनाउंसमेंट किया साढ़े चार रुपये पर इक्विटी शेयर। साथ ही साथ उसका रिकॉर्ड डेट भी कंपनी यहाँ पे मेंशन कर दिया, जैसे कि आप, आप देख सकते हो ये बेसिकली सेकंड इंटरिम डिविडेंड है, इसके पहले भी एक बार दिया था। तो कंपनी यहाँ पे रिकॉर्ड डेट फिक्स किया एटीन्थ नवंबर 2022। इसका मतलब यह है कि आप अगर सिक्सटीन्थ नवंबर या तो उसके पहले राइट्स का शेयर परचेस करते हो तभी जाके आपको ये साढ़े चार रुपये डिविडेंड पाने के लिए एलिजिबल शेयर होल्डर बन पाएंगे। अब चलिए एकदम सीधा नीचे चल के हम देख लेते हैं कि कंपनी का क्वार्टर टू का रिजल्ट इस बार कैसा आया है। तो देखिए सबसे पहले कंपनी का टोटल इनकम, तो टोटल इनकम में दोस्तों काफ़ी गिरावट हमें देखने को मिला। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो इस बार कंपनी का टोटल इनकम हुआ है छह सौ करोड़ रुपए। No doubt quarter on quarter पे थोड़ा बहुत जंप हुआ, बट कोई बहुत बड़ा जंप देखने को नहीं मिला। 636 करोड़ से सीधा छह सौ चौरासी करोड़ हुआ। But year on year basis पे जहां पे लास्ट ईयर पे सितंबर 21 पे कंपनी का टोटल इनकम हुआ था सात सौ अट्ठासी करोड़ रुपए, वहीं से गिर के एकदम से छः सौ चौरासी करोड़ पे पहुंच चुका है। यानी ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी का जो नेट सॉरी टोटल इनकम है वो उसके अंदर काफ़ी गिरावट देखने को मिला। साथ ही साथ दोस्तों इस बार कंपनी का जो टोटल एक्सपेंसेस है, मतलब एक्सपेंसेस कॉस्ट खर्चा, वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया, जिस वजह से कंपनी का अल्टीमेटली नेट प्रॉफिट के अंदर उसका इंपैक्ट देखने को मिला। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि टोटल इनकम तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे काफ़ी बढ़िया जंप देखने को मिला था, बट उसके बावजूद भी एक्सपेंसेस कॉस्ट इतना बढ़ गया जिस वजह से जो नेट प्रॉफिट है उसके अंदर काफ़ी गिरावट देखने को मिला। जो कि इस बार राइट्स का टोटल नेट प्रॉफिट आया है 140 करोड़ रुपए, जो कि लास्ट क्वार्टर पे हुआ था 144 करोड़ रुपए का, और लास्ट ईयर पे काफ़ी ज़्यादा था, ऑलमोस्ट एक सौ चौहत्तर करोड़ रुपए का था। तो जिस वजह से दोस्तों कंपनी की शेयर भी आज थोड़ा बहुत हमें गिरता हुआ नजर आया। इवन अगर हम बात करें मार्केट भी काफ़ी कमज़ोर था, साथ ही साथ रेलवे सेक्टर के अंदर भी भारी भरकम गिरावट आज देखने को मिला। यानी ओवरऑल अगर हम बात करें आरवीएनएल का रिजल्ट हमने काफ़ी ठीक ठाक लगा और राइट्स के रिजल्ट में काफ़ी गिरावट भी हमें देखने को मिला। अब देखिए क्योंकि ये जो दोनों कंपनी का रिजल्ट आज मार्केट आवर्स के बाद, मार्केट क्लोज हो जाने के बाद आउट हुआ, तो इसका इंपैक्ट आपको नेक्स्ट डे मतलब कल फ्राइडे के दिन जब बाजार ओपन होगा जरूर देखने को मिलेगा। अब आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना आगे कि आपको क्या लगता है कि राइट्स और आरवीएनएल दोनों का रिजल्ट आपको कैसा लगा, साथ ही साथ इसका इंपैक्ट शेयर के अंदर आपको कैसे देखने को मिलेगा। अब चलिए ये दोनों कंपनी का शेयर, साथ ही साथ हम DEEPAK NITRITE के ऊपर भी डिटेल में डिस्कशन करेंगे आगे वीडियो पे। देख सकते हो आज आरवीएनएल का शेयर लगभग साढ़े पाँच परसेंट के आसपास गिरावट के साथ क्लोजिंग दिया। दूसरी ओर में अगर हम बात करें राइट्स के शेयर के अंदर भी करीबन साढ़े छह परसेंट के आसपास गिरावट के साथ क्लोजिंग दिया। तो बेसिकली देखिए लास्ट एक महीने की बात करें या हम छह महीने की बात करें, राइट्स का शेयर काफ़ी हद तक रिकवर किया था। आरवीएनएल भी आप देख सकते हो लास्ट एक महीने पे आज सीधा सीधा पाँच साढ़े पाँच परसेंट गिरावट के बाद भी तैंतीस परसेंट की रिटर्न आपको देखने को मिलेगा। तो बेसिकली बीच में हमने देखा भी था कि एक वेव यहाँ पे जो कि ऑफर फॉर सेल आने का भी एक प्लान है, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यहाँ पे सीधा सीधा मेंशन भी किया था कि स्टेक सेल करना चाहते हैं हर एक इंडिविजुअल शेयर में दस परसेंट करके। अब वो ओ एफ एस दोस्तों कभी भी आ सकते हैं, तो जिस वजह से मार्केट भी थोड़ा बहुत आप बोल सकते हो रेलवे सेक्टर के ऊपर आप थोड़ा बहुत यहाँ पे जो कि इंपैक्ट देखने को मिला और आज शेयर के अंदर गिरावट भी देखने को मिला। I think कि आरवीएनएल की शेयर कल थोड़ा बहुत पॉजिटिव में आ सकता है, या तो मैं बोलूँगा कि थोड़ा बहुत कमजोरी या वॉलेटिलिटी हो सकता है, बट कल राइट्स के शेयर के अंदर दोस्तों गिरावट होने का बहुत ज़्यादा चांस है, क्योंकि अचानक से हमने देखा था राइट्स का शेयर एकदम से बढ़ गया था लास्ट चार पाँच महीने के भीतर। उसके बाद आज की डेट में फाइनली थोड़ा बहुत हमें कमजोरी के साथ क्लोजिंग देता हुआ भी नजर आया। राइट्स की अगर हम बात करें जो इंपॉर्टेंट लेवल्स है साढ़े तीन सौ के आसपास अगर गिरता है यहाँ पे सपोर्ट मिलने का चांस है। आरवीएनएल की बात करें तो शेयर पैंतालीस रुपये तक गिर सकता है। पैंतालीस रुपये फिलहाल गिरने का कोई चांस नहीं है। इसी लेवल पर अगर आसपास सपोर्ट मिल गया तो डेफिनेटली फर्दर ऊपर की तरफ मूवमेंट भी आपको देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि देखिए अभी ओ एफ एस आने के पहले पहले शेयर को आराम से पुश किया जाएगा ऊपर की तरफ, उसके बाद ही उसके अंदर डिस्काउंटेड प्राइस पे जो कि ओ एफ एस लाया जाएगा। ये तो दोस्तों हो गया रेलवे सेक्टर का। आज की डेट पे दोस्तों DEEPAK NITRITE की शेयर साढ़े नौ परसेंट गिरावट के साथ क्लोजिंग दिया था। बीच में हमने देखा था ये गिरावट काफ़ी डिप तक पहुंच गया था, ऑलमोस्ट दो हज़ार चौहत्तर पे आज जो कि अपना लो भी टच किया था आज की डेट पे और क्लोजिंग दिया साढ़े नौ परसेंट गिरावट के साथ। जैसे कि लास्ट डे जब मैं DEEPAK nitrite की क्वार्टर टू का रिजल्ट को रिव्यू कर रहा था, याद होगा आपको, मैं आपको बोला भी था कि DEEPAK nitrite से ये उम्मीद नहीं था। मतलब आज की डेट पे अगर हम बात करें, सॉरी कल रात की बात करें कि DEEPAK nitrite एक तो पूरा डिसअपॉइंट किया था अपने शेयर होल्डर को, और आज की डेट पे इंडियन क्रिकेट टीम ने पूरा डिसअपॉइंटेड किया। एनीवे दोनों ही अपना है, छोड़ दी। अभी हम बात करेंगे दोस्तों जो कि यहाँ पे मेन इशू हमें देखने को मिला था सितंबर क्वार्टर की रिजल्ट में। देखिए टोटल इनकम की बात करें तो देखिए कंपनी का total income year on year पे काफ़ी ठीक ठाक आया था, बट क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे ड्रॉप देखने को मिला। सबसे पहला नेगेटिव पार्ट ये था। दूसरा जो इंपॉर्टेंट नेगेटिव पार्ट था वो था देखिए कंपनी का मार्जिन के अंदर ह्यूज ड्रॉप देखने को मिला, कहाँ तेईस परसेंट कहाँ चौदह परसेंट में पहुंच गया। इवन अगर हम बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे भी आप देख सकते हो कहाँ सत्रह परसेंट से चौदह परसेंट पे पहुंच गया, जिस वजह से जो इसका इंपैक्ट कंपनी की नेट प्रॉफिट के अंदर देखने को मिला और कोई छोटा मोटा गिरावट नहीं, सीधा दो सौ चौवन करोड़ से गिर के एक सौ चौहत्तर करोड़ और इधर भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर पर भी दो सौ पैंतीस करोड़ से गिर के एक सौ चौहत्तर करोड़ पर पहुंच गया। उसके साथ साथ हमने देखा भी है कि आज सुबह से ही जो कि ब्रोकरेज कंपनीज बोलिए या एक्सपर्ट्स, ये लोग तो एकदम अपना शुरू हो जाता है एक बार कंपनी खराब रिजल्ट आने के बाद तो अपना अपना जो टारगेट है एकदम से डाउन कर दिया, एकदम से गिरा दिया। तो जिस वजह से बेसिकली DEEPAK nitrite के अंदर एक मेजर करेक्शन आज देखने को मिला। अब बात यह है कि क्या आपको यहाँ पे सेल करके निकल जाना सही है, क्योंकि देखिए शेयर लास्ट कुछ महीनों से स्पेशली अगर हम बात करें शेयर जब जून जुलाई के टाइम पे गिरा था उसके बाद देखिए शेयर ऑलमोस्ट छत्तीस परसेंट के ऊपर हमें रिकवर भी कर चुका था। बीच में कोई बहुत बड़ा करेक्शन देखने को नहीं मिला था, यहाँ पे थोड़ा बहुत एक बार करेक्शन हुआ था बट कोई बहुत बड़ा एकदम से नोज ड्राइव करेक्शन नहीं हुआ था। फाइनली आज की डेट पे शेयर थोड़ा बहुत करेक्ट हुआ और कहीं ना कहीं दोस्तों अपने पुराने लेवल या जहाँ पे सपोर्ट था ऑलमोस्ट दो हज़ार पचास के आसपास आज आप देख सकते हो इसी लेवल के आसपास जो कि सपोर्ट मिलता हुआ नजर आया। बीच में भी हमने देखा था शेयर आया था ऑलमोस्ट दो हज़ार के आसपास यहाँ पे सपोर्ट मिला था। तो DEEPAK nitrite के लिए जो स्ट्रॉन्ग बाइंग लेवल है या स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल जो भी बोले वो होगा दो हज़ार का लेवल, जो कि इसके पहले भी मैं आपको कहा था। अगर DEEPAK nitrite का शेयर आपको फर्दर दो हज़ार से लेकर दो हज़ार चालीस तीस के आसपास मिल जाता है तो डेफिनेटली यहाँ पे बाई कर सकते हो। अब देखिए DEEPAK nitrite को सबसे वाला सपोर्ट तो देगा दो हज़ार। अगर इन केस दो हज़ार का लेवल ब्रेक होकर नीचे जाता है तो उस केस में शेयर आ, मुझे लगता है कि यहाँ पे मैक्स टू मैक्स उन्नीस सौ से लेकर अठारह सौ पचास तक जा सकता है। इसके नीचे जाना भी चांस बहुत कम है, क्योंकि ये जो प्रॉब्लम देखने को मिला एक्सपेंसेस कॉस्ट ह्यूज बढ़ जाना, ये अकेले DEEPAK nitrite की प्रॉब्लम नहीं है, ये सारे के सारे केमिकल सेक्टर की कंपनी का प्रॉब्लम है आज के डेट में ग्लोबल मार्केट की अंदर जो रॉ मटेरियल का प्राइस इंक्रीज हो रहा है उसके वजह से। तो जिस वजह से आपके पास अगर शेयर है मैं आपको स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कीजिए। कंपनी खराब कंपनी नहीं है, लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी कंपनी है, डेट फ्री कंपनी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट। तो लॉन्ग टर्म के लिए आप होल्ड करें और आपके पास अगर नहीं है तो हमेशा जो इंपॉर्टेंट लेवल्स मैं आपको मेंशन करता हूँ कि दो हज़ार से लेकर दो हज़ार तीस चालीस से धीरे धीरे करके स्मॉल क्वांटिटी से बाई करना शुरू कर देना। I think ये बेस्ट स्ट्रैटेजी रहेगा आपके DEEPAK nitrite के अंदर। बाकी दोस्तों नेक्स्ट बहुत सारे अपडेट आएगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना और वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।